राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है अधिकार। मंगलवार का दिन था और सुबह के दस बज रहे थे, लेकिन आज दोनों भाई दिनेश और नवीन छुट्टी पर थे। दोनों भाई आपस में बात ही कर रहे थे कि उनकी बातें सुनकर हिना नवीन की पत्नी रसोई में अपनी जेठानी नेहा के पास आई और उससे बोली, अरे सुना है आपने भाभी, आज सुरेखा आ रही है फिर से। अभी पिछले महीने ही तो आई थी, राम ही जाने। मैंने तो भैया को इनसे कहते सुना है कि सुरेखा आ रही है तो घर पर ही रहना, कोई जरूरी काम है उसे। अरे ऐसा क्या काम आ पड़ा जो इतनी जल्दी दोबारा आ रही है? और क्या काम होगा? बापूजी की प्रॉपर्टी में से अपना हिस्सा चाहिए होगा, इसीलिए आ रही होगी। पिछली बार तो बोल नहीं पाई होगी, आखिर बाबूजी खत्म ही हुए थे और रिश्तेदार सब यही थे, लेकिन अब तो अपना हिस्सा लेगी। दोनों देवरानी जेठानी रसोई में खड़ी खड़ी पंचायती ही कर रही थी कि माँ रसोई में आ गई, जिन्हें देखकर दोनों चुप हो गई। कुछ चाहिए था माँ जी? हाँ, मुझे पानी की बोतल दे दो। माँ ने पानी की बोतल ली और अपने कमरे में चली गई। क्या लगता है भाभी, इन्हें पता होगा? अरे होगा क्यों नहीं, देख ले अब चोरी छिपे हमारी बातें सुन रही थी। दोनों देवरानी जेठानी की पंचायती बदतसूर जारी थी कि इतने में रमन जेठानी का बेटा आकर बताया कि सुरेखा बुआ आई है। लो आ गई, तैयार हो जाओ अब सेवा चाकरी के लिए। एक तो सेवा भी करो, ऊपर से इन्हें अपना हिस्सा भी चाहिए। ध्यान रखना, एक पल के लिए अकेला मत छोड़ना। देखे तो सही क्या क्या मांगती है। दोनों देवरानी जेठानी बाहर आई तो देखा सुरेखा अकेले ही आई है, पवन जी साथ नहीं आए हैं। सुरेखा राम स्वरूप शर्मा और कमला जी की बेटी, दोनों भाइयों में से छोटी पर सबसे लाडली थी। जब तक घर गृहस्थी की जिम्मेदारी भाई भाभियों पर ना आई, जब तक राम स्वरूप जी ठीक थे। दोनों भाइयों की पूरी शिक्षा होने के बाद दोनों के विवाह भी काफी अच्छे तरीके से किए गए थे। जब दोनों भाइयों की शादी हुई और घर में भाभियां आई, उस समय सुरेखा अभी पढ़ ही रही थी। जब ग्रेजुएशन के पहले साल में थी तब राम स्वरूप जी को लकवा मार गया। इस कारण से घर की पूरी बागडोर भाई भाभियों के हाथ में आ गई। माँ भी इस स्थिति में नहीं थी कि कुछ बोल सके। उसके बाद तो उन्होंने सुरेखा की पढ़ाई भी रुकवा दी। सुरेखा की हालत नौकरों से भी ज्यादा बदतर हो चुकी थी। दोनों भाभियों ने उसे दिन भर काम में लगाए रखती।
ना खाना खाने को ढंग से देती, ना ही ढंग के कपड़े। माता पिता का दिल रोता, लेकिन मजबूर थे। अब जवान बहन के लिए तो लोग कहेंगे ही, इसीलिए शादी करना भी मजबूरी थी, नहीं तो मुफ्त के नौकरानी किसे बुरी लगती है। पैसों का रोना रोकर सामूहिक सम्मेलन में उसका विवाह करवा दिया गया। यहाँ तक कि लड़का भी अपनी बराबरी के देखने की तवज्जो न उठाई। सुरेखा से दस साल बड़े लड़के से उसकी शादी कर दी गई। ऐसा नहीं था कि आर्थिक स्थिति बिल्कुल गिर चुकी थी। बड़ा भाई जहां पिता के जमे जमाए व्यापार को संभाल रहा था, वहीं छोटा भाई खुद का एक एडवोकेट था, पर लालच। लेकिन सुरेखा की किस्मत अच्छी थी कि पवन गरीब, उम्र में बड़ा और कम पढ़ा लिखा ही सही, पर स्वभाव का काफी अच्छा व्यक्ति था। वह सुरेखा को पूरा मान सम्मान दिया करता था। अपनी बेटी को कम में ही सही, लेकिन संतुष्ट देखकर माता पिता को बड़ी खुशी होती। हालांकि जब भी वह मायके आती तो अपनी बेटी के साथ ही अपने बेटे बहू का व्यवहार देखकर उन्हें बहुत दुख भी होता। इतना तो वह जानते थे कि मेरी मरने के बाद मेरी बेटी का मायका खत्म है। राम स्वरूप जी चाहते थे कि मरने से पहले बेटी को उसका हिस्सा मिल जाए, क्योंकि वे अपने बेटे बहुओं की नीयत अच्छी तरह से जानते थे, पर ऐसा नहीं हो सका। इसीलिए राम स्वरूप जी खुद अपनी बेटी को कह गए थे कि बेटिया, मेरे मरने के बाद अपना हिस्सा जरूर लेना। थोड़ी देर बाद अचानक बाहर से बड़े भैया के जोर जोर से बोलने की आवाज आने लगी, देखो सुरेखा, अगर तुम्हें प्रॉपर्टी में हिस्सा चाहिए तो फिर अपना मायका भूल जाओ। अरे ये क्या कह रहे हो भैया? अरे सही तो कह रहे हैं, क्या अपने हिस्से के लिए अपना मायका छोड़ दोगी? कल को आपके बच्चों की शादी होगी तो भात कौन करेगा? अब की बार बड़ी भाभी ने कहा, माफ करना भाभी, लेकिन मुझे नहीं चाहिए आपका भात। हे भगवान, देखो तो कितना लालच भरा है इसमें। प्रॉपर्टी के लिए अपने बड़े भाई भाभियों के सामने हो गई। छोटे भाई ने कहा, भैया आप एक खुद एडवोकेट होकर कैसी बात कर रहे हो? आपको पता है ना कि बेटी का भी पिता की संपत्ति में बराबर का हिस्सा होता है। हाँ होता है, कानूनन अधिकार दिया गया है, लेकिन लेकिन क्या? जो भी है साफ साफ कहिए। अरे तुम्हारे भैया नहीं कह पा रहे हैं, मैं बताती हूँ तुम्हें। तुम्हें हिस्सा देकर आखिर क्या करें हम? ये हिस्सा तो तुम्हारे साथ तुम्हारे ससुराल ही चला जाएगा। कल को तुम्हारे बच्चों की शादी होगी तो उसमें भात भरना पड़ेगा, तो उसका खर्चा अलग।
और यहाँ माँ हमारे साथ रहती है, इनका खर्चा पानी अलग, तो क्या सारा खर्चा हम ही करेंगे? बस भाभी, बहुत बोलिया आप लोगों ने, आज तक बर्दाश्त ही करती आई हूँ, पर अब मुझे मेरे पिता की प्रॉपर्टी में से हिस्सा तो चाहिए। रही बात तुम्हारे भात के खर्चों की, तो वह भरने की कोई जरूरत नहीं है। वैसे भी अगर कभी सामान दिया होता तो शायद मैं ये सब छोड़ भी देती, पर अब नहीं, अब तो बिल्कुल नहीं। अब तो मैं अपना हिस्सा लेकर ही रहूंगी, चाहे इसके लिए मुझे कोर्ट में आप लोगों के लिए खिलाफ खड़ा ही क्यों ना होना पड़े। और रही बात माँ की, तो फिक्र मत कीजिए, उन्हें मैं अपने साथ ले जाऊंगी। जब हिस्सा बराबर लूंगी तो जिम्मेदारी भी बराबर की ही लूंगी। आज तक कुछ ना बोलने वाली सुरेखा का इस तरह का रूप देखकर सबकी बोलती बंद हो गई। इतना तो सबको समझ में आ चुका था कि सुरेखा अब चुप रहने वाली नहीं है। इतना तो भाई भी जानते थे कि अगर सुरेखा ने कानून का सहारा लिया तो उससे हिस्सा बराबर का ही मिलेगा। इसीलिए कुछ दिनों बाद काफी मनमुटाव के बाद सुरेखा को उसका हिस्सा दे दिया गया, पर उसके बाद सुरेखा के लिए मायका हमेशा के लिए खत्म हो गया। दोस्तों, ये विडंबना हमारे समाज की है। कानून जहां बेटी को बराबर का अधिकार देता है, वहीं समाज में यदि कोई बेटी अपना बराबर का अधिकार मांग ले तो लोग उसे पचा नहीं पाते हैं। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।